जै शेरीरों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इससे पहले बुद्ध ब्रस्पती की मीन राशी में थे जहां पर वो नीचके होते हैं जहां पर राहू के तु अक्षपर रहे और पिछला काफी समय अगर देखे तो लगपग लगपग पचास से साथ दिन का समय बुद्ध ग्रहने वक्री हो कर मार की होकर कभी नीच के हुए कभी कुंग राशी में कए कभी राहू के तु अक्षपर चले गए तो इसलिए इस प्लैनेट के अंदर बहुत ज़्यादर डिस्टर्बेंस आया और जब भी किसी प्लैनेट के अंदर डिस्टर्बेंस आता है तो उसके कारकतवों में डिस जिसको हम गनित का कारक कहते हैं, अकाउंटेंसी कहते हैं, व्यापार कहते हैं, सोच समझ कहते हैं, शिक्षा कहते हैं, बोलने की शंता कहते हैं, वानी, यादाश्त, ये सब कुछ बुद्ग्रह के ही ततो हैं. अब ये बुद्ग्रह शिक्षा को भी सबसे ज़्यादर प्रभोधित करता है अब ऐसा ही एक ग्रह जब नीच का हो रहा हो राओ के तुवक्षपे हो तो वो पीडित होता है वो अपने पूनफल नहीं देता अब ये ग्रह वहां से निकल कर प्याओर ली एक तरीके से देखे तो एक नया जनम बुद्ग्रह का यहां हुआ जहां पिछले 60 दिनों में जो पीड़ा जेली है अब उस पीड़ा का अंत हो गया है 10 मई से लेकर 30 मई तक यहनी अभी शुरुआत के 20 दिन मई के महिने में बुद्ग्रह मंगल की राशी में गोचर करेंगे ये मंगल अगनी तत्व राशी कहलाती है ये मंगल की सामाने तोर पर देखा जाता है कि बुद्ग्रह मंगल का मित्र नहीं है लेकिन यहां बुद्ग्रह मंगल की मेंश राशी के अंदर है और मंगल को भी हम तेज के लिए जानते हैं जो शिम्मस सहास के लिए जानते हैं दोनों ही ग्रह युवा हैं, इसका मजलब कही न कहीं ये बुद्ध ग्रह मंगल की राशी में जाकर आपकी चपलता, आपकी चतुराई को बढ़ाएगा, आपकी आतास को अच्छा करेगा, आपकी बोलने की शमता को अच्छा करेगा, सोचने समझने की शक्ती को बढ़ाने मे शक्षम होगा ये बुद्ग्र है जब ये मंगल की राशी के अंदर गोचर करेगा साथी साथ देखें तो बुद्ध को यहां राहू से मुक्ति मिल रही है बुद्ध को यहां नीचता से मुक्ति मिल रही है अब वो सबी लोग जिनको बुद्ध से संबंदित दशाएं हैं या मंगल की राशी में बुद्ध जा रहे हैं तो मंगल से संबंदित दशाएं किसी भी तरीके से चल रही हैं तो आपके उपर इसका प्रभाव अन्य राश्यों के मुकाबले जाते होगा बुद्ध ग्रह इस दोरान तीन नक्षत्रों में गोचर करें अश्वनी, भरणी और कृति का जो की करमशे केतु, शुक्र और सूरिय के नक्षत्र हैं तो बुद्ध ग्रह का यहां केतु के नक्षत्र में शुक्र के और सूर्य के नक्षतर में जाना भी किशी न किशी प्रकार से एक अच्छा ही बल देता है क्योंकि यहाँ केतु और शुक्र दोनों अगर देखा जाएं तो बुध ग्रहे के मित्र بھی होते हैं अगर आपका जनम इसमें से किशी नक्षतर में हुआ है या आपकी कुंडली के अंदर कोई भी प्लैनेट मेश राशी में बैठे हैं तो वो कहीं न कहीं अश्वनी भर्णी करती का नक्षत्र में ही होंगे और बुद्ध ग्रह भी उसके उपर ही गोचर करेगा तो उसके उपर इसका प्रभाव और ज्यादे अधिक हो जाता है अब हम देखेंगे प्रतक प्रतक रूप से यानि अलग अलग तरीके से हम जानेंगे कि आपकी राशी पर इसका क्या प्रभाव हो सकता है ये बीश दिर अमारे लिए कैसे हैं क्योंकि अब यहां से जैसा कि मैंने कहा कि बुद्ध ग्रह का एक उनर जनम हो रहा है बुद्ध ग्रह का एक नया उद्य हो रहा है अब देखना ये है कि व्यापार के गणित के और वानिज्य के ग्रह बुद्ध मंगल जो ग्रह हिम्मत जोस और साहस के हैं इनके साथ जाकर क्या करेंगे क्योंकि जैसे ही बुद्ध ग्रह मंगल की राशी में पहुंचेंगे वहाँ पर पहले से ही शुक्र ग्रह विराजमान रहेंगे और सूर्य ग्रह उच्च के होपर रहेंगे अगर देखा जाए तो बुद्ध वहां 30 तारिक तक रहेंगे 10 माई से 30 तक तो 19 माई तक शुक्र भी उसी राशी में रहेंगे और सूर्य भी 14 माई तक उच्च का होपर रहेंगे यानि कुछ न कुछ सूर्य और शुक्र जैसे ग्रहों का प्रभाव भी बुद्ध के साथ रहेगा अब आईए जानते हैं इसका आपकी राशी पर क्या प्रभाव होने वाला है और कैसे ये नई शुरुवात आपके लिए हो सकती और कैसे आपके लिए आने वाले समय में ग्रहों किस्तियां क्या लाग दे रही हैं क्या साबधानी देंगी आपको क्या चेताबनी देंगी वो सब बड़े विस्तार से समझने की हम यहां कोशिश करते हैं देखते हैं कि धनुराशी के जात्कों के जीवन में इसका क्या परभाव होने वाला है धनुराशी आपकी राशी से पांचवे घर के अंदर ये घटना घटेगी आप देखिए राशी से पंचम भाव में बुद्ध रहे मंगल की राशी में गया है पंचम भाव शिक्षा का ह मंगल की राशी के अंदर बुद्ध का जाना आपकी बुद्धी को तेज और चपल करता है पंचम भाव में बुद्ध गया है इसका मरलब ये इस्तिती कहीं न कहीं आपके जीवन में शिक्षा के तोर पर बहतरी को दिखा रही है तो सबसे अच्छी बात जो लोग पढ़ रहे हैं उनके लिए शुब है वहीं सब्तम भाव का मालिक गया है पंचम भाव में ये इस्ति विवाव वैवाहिक संबंद और प्रेम संबंदों के लिए शुब है तो कि इससे पहले ये बुद्ध यहां नीचका होका राव केतु अक्षपर था वहीं दशम भाव का स्वामी भी अब नीचका नहीं रहा राव केतु अक्षपर नहीं रहा और त्रिकॉन भाव में चला गया इसका मतलब ये कॉंबिनेशन अब आपकी व्यापारिक व्रधी नौकरी के अंदर आने वाली अरचनों को सौल्व करेगा कही न कहीं आपके जीवन में प्रोफेशनली ये समय कुछ बहतर होता दिखाई देता है अब इसके साथ दो ग्रह और हैं हम अकेले बुद्ध से ही सब प्रडिक्शन नहीं कर सकते हैं हमने मोटे तोर पे देखा कि दो केंदर का स्वामी त्रिकोंड में गया है शुब होता है केंदर के स्वामी त्रिकोंड में जाए त्रिकोंड के स्वामी केंदर में जाए तो ये शुब फल देते हैं इनी से हम राजयोग बनाते हैं लेकिन इसके साथ क्या है? 19 तारिक तक शुक्र है जो लाभेश होके है पंचम में बैठकर वापस बुद्ध शुक्र यहां देख रहे हैं 19 तक का समय और बहतरी को दर्शाता है professionally gain करने के लिए क्योंकि जब लाभ से संबंद बनता है तो gain होता है प्राप्तिया होती है नौकरी में हो चाए व्यापार में हो चाए पैसा हो किसी भी तरीके से ये स्थी financial आपको support करने वाली है तो वहीं हम देखते हैं कि अगर आप देखे तो कुछ समय के लिए ये नवम और दशम के स्वामी नवम दशम एकादश भाग्य कर्म लाभ इन तीनों का संबंद आपके त्रिकोन भाव में बनता है जिसको हम धनियोग राजियोग कहते हैं यानि बुद्ध ग्रह को तुरंत सयोग देने के लिए तैयार बैठे हैं सूर्य और शुक्र सूर्य कुछ कम दिनों के लिए सयोग देंगे शुक्र उससे ज़्यादे दिनों के लिए सयोग देंगे और बाद में बुद्ध जब अकेले रह जाएंगे तो भी उनका संबंद यहां से बैठकर 11 थाउस से ही बनेगा यानि बुद्ध का नीचता से हटना बुद्ध का राउ के तुअक्ष से दूर होना बुद्ध का केंदर का स्वाम्यों के तरिकॉण में आना और बुद्ध ग्रह की स्थती अपने आप में सूर्य शुकर के साथ बली होकर एक राजयोग को दिखाती है यानि ये स्थती प्रोफेशनली, इकॉनोमिकली, धन, नौकरी, व्यापाज, शिक्षा, संतान, विभाज और प्रेम संबंद सभी तरीके से बुद्ध ग्रह की पॉजेटिविटी यहां किलिरली दिखाई दी है यानि धनौराशी के जात्कों के जीवन में हम कह सकते हैं कि ये स्थती कही न कहीं सकारात्मक है पॉजेटिव है, आपको जीवन में आगे ले जाने बाली दिखाई दे रही है जा है से लिगा